नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक समाचार विश्लेषण। सबसे पहले वह विषय हम देख लेते हैं जिसकी आज के सत्र में चर्चा की जानी है। हम सर्वप्रथम कोविड-19 महामारी से सीख लेने की आवश्यकता से संबंधित एक एडिटोरियल को देखेंगे। फिर हम कोविड-19 और अनाथ बच्चों के संदर्भ में एक और महत्वपूर्ण एडिटोरियल की चर्चा करेंगे। तत्पश्चात हम निर्यात उत्पादों पर शुल्क और करों की छूट योजना को समझने का प्रयास करेंगे और फिर हम कच्चे माल की कमी से ऑटोमोबाइल क्षेत्र के प्रभावित होने से संबंधित एक अन्य आलेख को देखेंगे। सत्र के अंत में हम मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे, जिसकी उत्तर संरचना भी आपको प्रदान की जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला एडिटोरियल आपके समक्ष प्रस्तुत है। इसे पेज नंबर 6 से लिया गया है और इसका संबंध सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में स्वास्थ्य क्षेत्र से है। यह संबंधित है कोविड-19 महामारी से अनेक सीख को लेने की आवश्यकता के संदर्भ में। उल्लेखनीय है कि हम 2020 से ही कोरोना महामारी का सामना कर रहे हैं और इस पूरी महामारी से हमारे समक्ष अनेक सीख सामने आई है, अनेक लेसन्स सामने आए हैं जिसे हमें सीखने की आवश्यकता है। भारत को अनेक क्षेत्रों में कार्रवाई को किए जाने की आवश्यकता है और इस सीख को लेते हुए हमें सकारात्मक रूप से आगे बढ़ना होगा। सबसे पहली जो सीख महत्वपूर्ण है वह है स्वास्थ्य क्षेत्र में त्वरित सुधार की आवश्यकता के संदर्भ में, जिसमें मुख्य रूप से स्वास्थ्य सुविधाओं और स्वास्थ्य कवरेज को यूनिवर्सल यानी सार्वत्रिक बनाए जाने की आवश्यकता है। इस प्रकार की यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को विदेशों में भी अपनाया गया है। 1946 में यूनाइटेड किंगडम में इसे अपनाया गया तथा स्वास्थ्य सुविधाओं को व्यक्ति की आय से संबंधित ना रखते हुए सभी तक इसकी पहुंच सुनिश्चित की जा सके, इसको करने का प्रयास किया गया। इसके लिए कुछ न्यूनतम बेंचमार्क भी बनाए गए और उसके अनुसार ही कार्य को किया गया। इसका परिणाम यह भी हुआ है कि आज यूनाइटेड किंगडम की जो स्वास्थ्य व्यवस्था है वह दुनिया में सबसे अच्छी स्वास्थ्य व्यवस्थाओं के रूप में देखी जाती है और कोरोना महामारी का सामना भी उसके द्वारा काफ़ी बेहतर ढंग से किया जा सका है। भारत में भी सार्वत्रिक स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं के विस्तार के लिए पूर्ववर्ती योजना आयोग के द्वारा 2011 में एक दस्तावेज प्रस्तुत किया गया था, जिसमें यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की आवश्यकता और इसे भारत में लागू किए जाने के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण सुझाव दिए गए थे। इसके माध्यम से लगातार यह प्रयास किया गया कि हम सार्वजनिक स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर बनाते हुए सार्वभौमिक स्वास्थ्य सुविधा के विकास को कर सकें। हालांकि इसके बावजूद 2021 तक हम इसको पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं कर पाए हैं और हमें इसके संदर्भ में निश्चित रूप से कार्रवाई करनी होगी। इसके समाधान के रूप में जहां एक ओर तो हमें स्वास्थ्य बीमा के कवरेज को बढ़ाने के लिए प्रयास करने की आवश्यकता है और साथ ही साथ इसके संदर्भ में भारत सरकार द्वारा जो अभी हाल में ही आयुष्मान भारत योजना प्रारंभ की गई है, उसको भी महत्वपूर्ण रूप से देश के सभी भागों में बिना आय वर्ग के समान रूप से लागू करने के लिए प्रयास करना होगा, ताकि हम स्वास्थ्य देखभाल के क्षेत्र में बेहतर गुणवत्ता के साथ ही हम इसमें समता और समान पहुंच के सिद्धांत को भी एकाकार रूप में लागू करने के लिए सकारात्मक प्रयास कर सकें। कोविड-19 की पृष्ठभूमि में हमें वैज्ञानिक ज्ञान के प्रसार को भी आगे बढ़ाने की आवश्यकता है, क्योंकि कोविड-19 के प्रसार के साथ ही अनेक आयुर्वेद गुरुओं के द्वारा इसके उपचार का दावा किया गया। हालांकि समय-समय पर डब्ल्यू एच ओ द्वारा इसका खंडन भी किया गया है। हमने यह भी देखा है कि पिछले कुछ वर्षों में किस प्रकार से भारतीय नेताओं आदि के द्वारा प्राचीन भारतीय वैज्ञानिकों की विविध प्रकार की उपलब्धियों का बखान काफी बढ़ा चढ़ाकर किया गया है और इसका भी आधुनिक वैज्ञानिक विकास पर काफी नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। यही कारण है कि कोविड-19 के भयावह प्रसार की पृष्ठभूमि में हमें उसी के समान वैज्ञानिक ज्ञान के प्रसार को किए जाने की आवश्यकता है। दूसरे देशों द्वारा वायरस से बेहतर उपचार के संदर्भ में कार्य किया गया है, उसी के अनुरूप भारत को भी प्रयास किए जाने की आवश्यकता है। जैसे कि विविध विद्वानों द्वारा यह अनुशंसा की जाती रही है कि भारत में वायरस के जो अलग-अलग प्रकार के संस्करण देखने को मिल रहे हैं, उन सभी संस्करणों के संदर्भ में बेहतर उपचार व्यवस्था को किए जाने के लिए हमें उन वायरस की पूर्ण रूप से जीनोम सीक्वेंसिंग और उसके अध्ययन को किए जाने की आवश्यकता है, ताकि उस वायरस में विद्यमान आनुवांशिक तत्वों का अध्ययन किया जा सके और साथ ही साथ उसमें समय-समय पर हुए विविध प्रकार के उत्परिवर्तनों की भी जांच कराते हुए उसके अनुसार हम अपने उपचार को बढ़ावा दे सकें। कोविड-19 की पृष्ठभूमि में हमें डाटा के संदर्भ में भी सत्यनिष्ठा और सत्यता को बढ़ावा देने की जरूरत है, क्योंकि डाटा को लेकर वर्तमान में कई बार अविश्वसनीयता जाहिर की जाती रही है। मुख्य रूप से अनेक विशेषज्ञों का यह मानना है कि भारत द्वारा कोविड-19 के वास्तविक आंकड़ों को छुपाया जाता रहा है। विशेष रूप से इसमें मृत्यु के आंकड़ों के संदर्भ में कहा जाता है कि यह बताए गए आंकड़ों से कई गुना अधिक है और यदि हम इसको बेहतर ढंग से संचालित करना चाहते हैं कोविड-19 के खतरे के प्रति बेहतर ढंग से नियोजन करना चाहते हैं तो इसके लिए बेहद आवश्यक है कि हम वास्तविक आंकड़ों के साथ सामने आएं और उसी के अनुसार भविष्य की हम बेहतर रणनीति को अपना सकें जो भारत की कोविड-19 तैयारी को और भी ज़्यादा पारदर्शी बना सकेगा। कोविड-19 से हमें यह भी सीख मिलती है कि हमें अर्थव्यवस्था और गरीबी उन्मूलन के संदर्भ में भी प्रयासों को करना होगा। हम भविष्य में पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का स्वप्न देख रहे हैं। साथ ही साथ हम संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी में भी स्थायी सदस्यता का लगातार दावा कर रहे हैं। हालांकि इसके बावजूद भारत में अभी भी करोड़ों लोग गरीबी रेखा के नीचे विद्यमान हैं और विश्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार तो करोड़ों लोग अभी भी प्रतिदिन एक दशमलव नौ जीरो डॉलर कमाई नहीं कर पाते हैं। यदि हम गरीबी के अभी हाल के ही आंकड़ों के बारे में बात करें तो अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के आंकड़ों के अनुसार भारत में कोविड-19 के चलते लगभग 23 करोड़ भारतीय गरीबी रेखा के नीचे चले गए हैं, जो गरीबी की समस्या को और भी ज्यादा जटिल, भयावह बना देता है। इसका बेहतर ढंग से निवारण करने के लिए न केवल हमें अर्थव्यवस्था में गुड इकोनॉमिक्स के प्रिंसिपल्स को अपनाना होगा, साथ ही साथ हमें गरीबी उन्मूलन के लिए भी विशेष रूप से सरकारों द्वारा प्रत्यक्ष प्रयास किए जाने की आवश्यकता है। 2020 और 2021 का हमारा अनुभव ये बताता है कि किस प्रकार से कोरोना वायरस किसी के आधार पर भी सामाजिक आधार पर भेदभाव आदि नहीं कर रहा है, लेकिन इसका सुभेद्य वर्गों पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ सकता है, जिसके निवारण के लिए कार्य करना होगा। ऐसा नहीं है कि भारत इससे पहले भी स्वास्थ्य समस्याओं से नहीं जूझा है। भारत इससे पहले चेचक और पोलियो आदि बीमारियों का बेहतर ढंग से निवारण कर सका है और भारत को इससे भी सीख लेने की आवश्यकता है कि किस प्रकार से भारत द्वारा पोलियो वायरस से लड़ा गया, बावजूद इसके भारत द्वारा अधिक संसाधन उसके लिए आवंटित नहीं किए गए थे। तो हम इस सभी लेसन्स को यदि सीखेंगे तो निश्चित रूप से कोविड-19 की जो महामारी है उससे बेहतर ढंग से निपट सकेंगे और इसका यदि हम बेहतर निवारण कर सके तो आगे भी इसके सकारात्मक परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर 6 में दिए गए एक अन्य एडिटोरियल की, जिसका संबंध सामान्य अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र में गवर्नेंस से है। इसे आप सामाजिक मुद्दों से भी जोड़ सकते हैं और साथ ही साथ सोशल जस्टिस से भी इसका जुड़ाव है। यह आर्टिकल केंद्रित है कोविड-19 और अनाथ बच्चों के संदर्भ में। उल्लेखनीय है कि कोविड-19 की दूसरी लहर पहले की तुलना में काफी भयावह रूप में सामने आई है और इसके चलते अनेक परिवार तबाह हो गए हैं। अनेक बच्चों के माता-पिता अथवा उनके संरक्षकों की भी दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु देखी गई है, जो बच्चों के अनाथ होने की प्रक्रिया के रूप में दिखाई दे रहा है। ऐसा नहीं है कि अनाथ बच्चों की देखभाल करने के लिए विविध प्रकार के एनजीओस, गैर सरकारी संगठनों अथवा सिविल सोसाइटी आदि ने अपनी भागीदारी नहीं दिखाई है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि यदि हम अनाथ बच्चों की देखभाल आदि के संदर्भ में उचित कानूनी प्रक्रिया का पालन करें तो इससे बच्चों की बेहतर और संस्थागत आधार पर देखभाल कर पाना संभव हो सकेगा। अनाथ बच्चों की देखभाल के संदर्भ में कई सारे संस्थागत प्रक्रियाएं और विकल्प किसी भी व्यक्ति को उपलब्ध होते हैं जिसके बारे में हमें जानकारी प्राप्त होनी चाहिए। जैसे कि जब भी किसी व्यक्ति को कोई अनाथ बच्चा मिलता है तो इसकी सूचना वह सबसे पहले चाइल्ड लाइन नंबर 1098 पर दे सकता है, जो महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया एक इमरजेंसी नंबर है और इसे चाइल्ड लाइन इंडिया फाउंडेशन द्वारा संचालित किया जाता है। बच्चे की सूचना मिलने के पश्चात चाइल्ड लाइन यूनिट द्वारा बेहतर कार्रवाई की जाती है, जिससे बच्चे को संस्थागत देखभाल प्राप्त हो पाती है। दूसरा विकल्प यह है कि व्यक्ति द्वारा जिला सुरक्षा ऑफिसर यानी डिस्ट्रिक्ट प्रोटेक्शन ऑफिसर को भी सूचना दी जा सकती है, जिसका विवरण अथवा number national tracking system for missing and vulnerable children portal से प्राप्त हो जाएगा, जो महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा गुम हुए और सुभेद बच्चों की देखभाल के संदर्भ में और इनकी खोज खबर के संदर्भ में प्रारंभ किया गया एक महत्वपूर्ण पोर्टल है। इसके अतिरिक्त व्यक्ति नजदीकी पुलिस स्टेशन पर जाकर भी सूचना दे सकता है अथवा पुलिस स्टेशन में उपस्थित चाइल्ड वेलफेयर पुलिस ऑफिसर को भी इसकी सूचना दी जा सकती है। इस प्रकार के जो अफसर होते हैं उनको बच्चों से संबंधित मामलों के बेहतर निपटारे के लिए ट्रेन किया जाता है और उनके द्वारा बाल अपराध आदि के संदर्भ में भी सकारात्मक कार्रवाई की जाती है। इसके अलावा हमारे पास कुछ अन्य विकल्प भी हैं, जैसे कि हम emergency response support system number 112 पर भी कॉल करके बच्चे को रिपोर्ट कर सकते हैं और कानूनी प्रावधानों के अनुसार यदि व्यक्ति के द्वारा इसके संदर्भ में किसी भी प्रकार के विकल्प को अपनाया नहीं जाता है तो बच्चे को इस तरीके से रिपोर्ट ना करना किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल और संरक्षण अधिनियम 2015, जिसे जेजे एक्ट 2015 के रूप में जाना जाता है, उसके अनुपालन में भी यह एक अपराध है। इसके चलते कहा जाता है कि बच्चों की बेहतर देखभाल हो सके, इसके लिए भी हमें कानूनी प्रक्रिया का बेहतर ढंग से पालन करना आवश्यक है। इसके अलावा हमें कुछ स्थापित प्रक्रियाओं का भी ज्ञान होना चाहिए, जैसे कि किसी भी एजेंसी द्वारा जब किसी अनाथ बच्चे को पाया जाता है तो 24 घंटे के भीतर उसे जिले की बाल कल्याण समिति यानी चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के द्वारा बच्चे की जांच की जाती है और उस बालक को बाल गृह अथवा बेहतर व्यक्ति अथवा संस्था तक पहुंचाया जाना है, उसके संदर्भ में निर्णयन किया जाता है। यदि बालक अथवा बालिका की आयु छह वर्ष से कम होती है तो इसके संदर्भ में बच्चे को विशेष प्रकार की एडॉप्शन एजेंसीज को भी सौंपा जा सकता है और इसके संदर्भ में कानूनी प्रावधान भी यह कहता है कि 18 वर्ष से कम आयु के सभी बच्चों की देखरेख राज्य का उत्तरदायित्व है और इसी के अनुरूप इस पूरी प्रक्रिया को स्थापित किया गया है। स्वयं न्यायपालिका द्वारा भी इसके संदर्भ में समय-समय पर विविध प्रकार के वाद आदि के माध्यम से राज्य आदि को निर्देश दिया जाता रहा है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के द्वारा संपूर्ण बहरुआ बनाम भारत संघ वाद के तहत यह निर्धारित किया गया कि सभी प्रकार की जो बाल देखभाल करने वाली संस्थाएं हैं, एनजीओ हैं, उनका रजिस्टर होना बेहद आवश्यक है ताकि सभी प्रकार की बाल देखभाल सेवाओं को हम संस्थागत कर सकें और यह भी दायित्व राज्य का है जिसके संदर्भ में राज्य को त्वरितता से कार्य करना चाहिए। इसी के अनुपालन में भारत सरकार द्वारा बच्चे को गोद लिए जाने अथवा दिए जाने की स्थिति में एक वैधानिक संस्था का भी निर्माण किया गया है, जिसे हम सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी अथवा केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण के रूप में जानते हैं। इस संस्था के द्वारा भारत में बच्चों को गोद लिए जाने के संदर्भ में एक बेहतर स्थिति और पद्धति का निर्माण किए जाने के संदर्भ में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाती है और इसके द्वारा ऑनलाइन वेबसाइट आदि के माध्यम से भी दत्तक प्रक्रिया के संदर्भ में बेहतर जानकारी को प्रदान किए जाने के संदर्भ में त्वरितता से कार्य किया जाता है। इसके अलावा समय-समय पर बच्चों की देखभाल के संदर्भ में न्यायालय पुलिस को भी दिशा निर्देश देता है, जैसे कि बच्चों की देखभाल के संदर्भ में किस प्रकार से व्यवहार किया जाना चाहिए, इसके लिए बेहतर ट्रेनिंग पर बल, साथ ही साथ हर जिले में बच्चों से बेहतर व्यवहार करने के लिए विशेष प्रकार की पुलिस यूनिट की स्थापना और नेशनल पुलिस एकेडमी हैदराबाद आदि के द्वारा भी इसके संदर्भ में बेहतर ट्रेनिंग कोर्सेज आदि को भी तैयार किया गया है ताकि पूरी व्यवस्था को चाइल्ड फ्रेंडली बनाया जा सके। उल्लेखनीय है कि भारत में बच्चों की देखभाल के संदर्भ में राज्यों का संवैधानिक दायित्व भी है, जिसको पूरा किए जाने के लिए कार्य किए जाने की आवश्यकता है। विशेष रूप से इसमें संविधान का अनुच्छेद उनतालीस उल्लेखित किया जा सकता है, जो राज्य द्वारा पालन किए जाने वाले नीति के कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों की व्याख्या करता है। इसमें यह कहा गया है कि राज्य विशेष रूप से निम्नलिखित को सुरक्षित करने की दिशा में अपनी नीति निर्देशित करेगा, जिसके अनुसार संविधान का अनुच्छेद उनतालीस ई यह प्रावधानित करता है कि श्रमिकों, पुरुषों और महिलाओं के स्वास्थ्य और ताकत के साथ ही बच्चों की कोमल उम्र का दुरुपयोग नहीं किया जाना चाहिए और नागरिकों को उनकी उम्र या ताकत के अनुपयुक्त व्यवसायों में प्रवेश के लिए आर्थिक आवश्यकता से मजबूर नहीं किया जाना चाहिए। इसके संदर्भ में संविधान का अनुच्छेद उनतालीस एफ भी महत्वपूर्ण है, जो बच्चों को स्वस्थ तरीके से और स्वतंत्रता और सम्मान की स्थिति में विकसित होने के अवसर और सुविधाओं की बात करता है और साथ ही साथ राज्यों को यह भी निर्देशित करता है कि बचपन और युवाओं को शोषण और नैतिक और भौतिक परित्याग के खिलाफ संरक्षित किया जाना चाहिए। यही कारण है कि भारत द्वारा बच्चों की देखभाल के संदर्भ में संवैधानिक दायित्वों के साथ वैधानिक संस्थाओं की भी स्थापना की गई है, जिसमें National Commission for the Protection of Child Rights महत्वपूर्ण है। इसी संस्था के द्वारा अभी हाल में ही सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों आदि को पत्र लिखकर यह सुनिश्चित करने को कहा गया था कि कोविड-19 में जिस प्रकार से अनाथ बच्चों की संख्या बढ़ी है, उनको एक बेहतर व्यवस्था दी जा सके, इसके संदर्भ में संस्थागत आधार पर प्रयास किए जा सकें, इसके लिए हमें अभी से कार्रवाई करनी होगी ताकि बच्चों की देखभाल को और बेहतर बनाया जा सके और इसको बेहतर बनाने के लिए विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को अनुपालित किया जा सके। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर 14 में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध सामान्य अध्ययन के तृतीय प्रश्न पत्र में अर्थव्यवस्था से है। इसमें हम बात करेंगे निर्यात उत्पादों पर शुल्क और करों की छूट योजना के संदर्भ में, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है remission of duties and taxes on export products scheme. उल्लेखनीय है कि निर्यात उत्पादों पर शुल्क और करों की छूट योजना को 2020 में शुरू किया गया था। एक पूर्ववर्ती योजना merchandise export from India scheme के प्रतिस्थापन के रूप में, और मुख्य रूप से इसमें यह प्रयास किया जाता है कि निर्यातक जब भी किसी वस्तु का दूसरे देश में निर्यात करते हैं और उनको निर्यात किए जाने के संदर्भ में केंद्र के स्तर पर, राज्य के स्तर पर अथवा स्थानीय स्तर पर किसी भी प्रकार का शुल्क या कर वापस करते हैं तो उनको कुछ सीमा तक कर छूट प्राप्त होनी चाहिए और इसके संदर्भ में एक ऑटोमेटिक सिस्टम बनाए जाने के संदर्भ में यह योजना काफी महत्वपूर्ण है। यानी इस योजना के माध्यम से निर्यातकों को विविध प्रकार के शुल्कों या करों को वापस कर दिया जाएगा, जिससे निर्यात को प्रतिस्पर्धात्मक बनाने में काफी सहायता मिलेगी। यदि हम इसके महत्व के बारे में बात करें तो यदि इस प्रकार की एक टैक्स वापसी के संदर्भ में योजना को बेहतर ढंग से संचालित किया जा सकेगा तो इसके माध्यम से भारतीय निर्यातक निर्यात के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय मानकों को भी पूरा कर पाने में सक्षम होंगे, क्योंकि वह अंतर्राष्ट्रीय संगठनों पर निर्भर होने के बजाय देश के भीतर ही सस्ती परीक्षण और प्रमाणन सुविधाओं का भी लाभ उठा सकते हैं। साथ ही साथ इसके तहत पूरी प्रक्रिया को, पूरी टैक्स असेसमेंट की प्रक्रिया को ऑटोमेटिक बनाने पर बल दिया जाएगा ताकि व्यवसायियों को समयबद्ध आधार पर स्वचालित धन वापसी की जा सके और इस प्रकार की स्वचालित धन वापसी मार्ग के माध्यम से उनको समयबद्ध आधार पर धन प्राप्त कर पाने में सफलता प्राप्त होगी, जो देश के लिए अर्थव्यवस्था और उन उद्यमियों के लिए एक कार्यशील पूंजी की प्राप्ति में काफी महत्वपूर्ण तरीके से योगदान देगा। हालांकि 2020 में इस योजना को प्रारंभ किए जाने के बाद एक आशंका निर्यातकों में ये बनी हुई थी कि सरकार इसके संदर्भ में किस दर पर रिफंड करेगी। इस प्रकार की निर्यात रिफंड दरों को अब तक निर्धारित नहीं किया गया था और अब सरकार ने यह आश्वासन दिया है कि मई के अंत तक इस प्रकार की निर्यात रिफंड दरों को निर्धारित कर दिया जाएगा, जिससे भारत के निर्यातों को बढ़ाया जा सकेगा। साथ ही साथ हमें यह समझना होगा कि किस प्रकार से भारत द्वारा लगातार विविध प्रकार की योजनाओं जैसे कि पूर्ववर्ती merchandise export from India scheme और अब की निर्यात उत्पादों पर कर छूट की यह योजना निश्चित ही भारत को निर्यात को बढ़ावा देने की दिशा में एक सार्थक प्रयास साबित होगी, जिससे भारत का भी निर्यात बेहतर तरीके से आगे बढ़ सकेगा और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यह प्रतिस्पर्धात्मक भी हो सकेगा। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर 14 में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर 3 में अर्थव्यवस्था से है। यह आलेख केंद्रित है वैश्विक स्तर पर कच्चे माल की कमी से ऑटोमोबाइल क्षेत्र के प्रभावित होने से। उल्लेखनीय है कि 2020 और उसके बाद से कोरोना वायरस की वैश्विक महामारी के प्रभाव से वैश्विक स्तर पर कारों में इस्तेमाल होने वाले विविध प्रकार के कच्चे माल जैसे कि अर्धचालकों आदि की कमी हो गई है। विशेषज्ञों का कहना है कि इस प्रकार के संकट से लगभग उनतालीस लाख वाहनों पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है और इससे कारों आदि में इस्तेमाल होने वाले अर्धचालक सेमीकंडक्टर के अलावा कार इंजनों में लगने वाले पैलेडियम और प्लेटिनम आदि बहुमूल्य धातुओं की आपूर्ति श्रृंखला भी प्रभावित हो सकती है, जिससे घाटा आगे और भी ज़्यादा बढ़ सकता है। यही कारण है कि हमें कोरोना वायरस की भयावहता की पृष्ठभूमि में एक ओर तो रक्षात्मक निवारक नीति को अपनाते हुए सप्लाई चेन यानी आपूर्ति श्रृंखला को बेहतर करने के लिए कार्रवाई करनी होगी और इसके लिए मुख्य रूप से हमें यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि हम विविध प्रकार के कच्चे माल के उत्पादकों से सीधे संपर्क स्थापित कर सकें ताकि नियमित आधार पर हमें कच्चे माल की आपूर्ति संभव हो सके, जो दूसरे उद्योगों में भी पड़ने वाले नकारात्मक प्रभाव को कम कर पाने में एक बेहतर रणनीति साबित हो सकती है। अब हम बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न की। पहला प्रश्न है, कोविड-19 महामारी के भयावह तूफान में भी यदि भारत द्वारा कुछ प्रमुख सिद्धांतों का पालन किया जाएगा तो निश्चित ही भारत में महामारी के दर्दनाक परिणाम कम हो सकते हैं। चर्चा करें। 15 अंक 250 शब्द। दूसरा प्रश्न है, कोविड-19 उत्थान में भी अनाथ बच्चों की सही तरीके से मदद करने के लिए अनाथ बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए कानूनों और प्रक्रियाओं पर ध्यान दिया जाना चाहिए, स्पष्ट करें। 10 अंक 150 शब्द। पहले उत्तर की संरचना के संदर्भ में आपको भूमिका में कोविड-19 महामारी की भयावहता का सामान्य परिचय देना है। उसके बाद आपको उन मुख्य सिद्धांतों की चर्चा करनी है जिनका भारत को कोविड-19 पृष्ठभूमि में पालन करना महत्वपूर्ण हो चला है। इसमें आप स्वास्थ्य क्षेत्र का, अर्थव्यवस्था का, डाटा सत्यनिष्ठा, गरीबी उन्मूलन आदि का उदाहरण दे सकते हैं और निष्कर्ष में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करेंगे ताकि आपका उत्तर एक सकारात्मक दिशा ले सके। दूसरे उत्तर की संरचना के संदर्भ में आपको भूमिका में कोविड-19 के बच्चों पर हुए प्रभाव को संक्षेप में स्पष्ट करना है और इसके मुख्य भाग में आप अनाथ बच्चों की बेहतर देखभाल के लिए स्थापित प्रक्रिया और कानूनों का उल्लेख करेंगे और इसके संदर्भ में विविध देखभाल उपायों, सुरक्षा के लिए कानून और प्रक्रियाओं का भी उदाहरण देंगे। साथ ही साथ आप भारत में इसके तहत किए गए कुछ महत्वपूर्ण प्रयासों जैसे कि संवैधानिक और विधिक प्रयासों की चर्चा करेंगे और अंत में आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रस्तुत करके अपने उत्तर को पूर्ण करेंगे। BYJU'S IAS Hindi के आज के इस अंक के माध्यम से हमने अधिक से अधिक तथ्यों और संकल्पनाओं की आपके साथ चर्चा की। यदि आपको हमारे द्वारा प्रारंभ की गई पहले पसंद आ रही हैं तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।